नमस्कार, मैं tarun verma दिल्ली में क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ और इन वीडियोस में मैं आपसे OCD के इलाज के लिए Complementary और Alternative Medicine में जो शोध हुए हैं उनके संबंध में बात कर रहा हूँ। पहली दो वीडियोस में हमने जो बात की थी उसमें बायोलॉजिकल इंटरवेंशंस के बारे में चर्चा हुई थी। इस वीडियो में मैं माइंड बॉडी इंटरवेंशंस और self-help interventions के बारे में बात करूंगा। तो आइए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे पहले माइंड बॉडी तकनीकों के बारे में और उन तकनीकों के बारे में बात करेंगे जिन पर OCD के संदर्भ में शोध हुआ है। यह दूसरी श्रेणी है। इसमें उन तकनीकों को शामिल किया गया है जिनमें शरीर और मन के आपसी संबंध का उपयोग करके लक्षणों पर नियंत्रण पाया जाता है। सिद्धांत यह है कि शरीर और मन एक हैं और एक साथ काम करते हैं, इसलिए यदि उन्हें नियंत्रित किया जाए तो वे आपस में एक दूसरे को फायदा पहुंचाते हैं। तो इसमें सबसे पहले जिस इलाज पर हम बात करेंगे वह है Acupuncture. Acupuncture को कई तरह की मानसिक बीमारियों में उसके फायदे के लिए जांचा गया है, जिसके बहुत भिन्न परिणाम निकले हैं। Acupuncture का असर मस्तिष्क में पड़ता है, जिससे फाइव एच टी सेरोटोनिन के संचालन में मदद मिलती है। न्यूरोएंडोक्राइन प्रणाली की मध्यस्थता होती है और इसी के साथ ओपियोइड रिसेप्टर के रास्ते से दर्द निवारक एनाल्जेसिक प्रभाव भी होते हैं। एक कम गुणवत्ता वाला क्लिनिकल ट्रायल किया गया था जिसमें OCD के 10 ऐसे मरीजों को इलेक्ट्रो Acupuncture के द्वारा इलाज दिया गया जिनके लक्षण दवाओं या थेरेपी द्वारा कम नहीं हो रहे थे और जिनकी दवाओं की डोज स्थिर मात्रा में दी जा रही थी। यह इलाज 12 सेशंस तक दिया गया जिसमें हर हफ्ते 5 सेशन दिए गए, मतलब करीब 2 से 3 हफ्ते तक इलाज दिया गया। मानसिक बीमारियों के लिए जो एक्यूपॉइंट होते हैं ऐसे 6 पेयर्स पर 9 वोल्ट का करंट सुइयों के द्वारा दिया गया। 10 में से 6 OCD के मरीजों में असर अच्छा देखा गया, जबकि दूसरे ग्रुप में 9 में से 3 के लक्षणों में कमी देखी गई जिन्हें Acupuncture का कोई इलाज नहीं दिया गया था। वैसे तो ये फर्क काफी अच्छे माने या कहे जा सकते हैं, पर यह शोध गुणवत्ता के पैमाने पर कमजोर था क्योंकि इसमें एक तो क्लिनिशियन ने ही निर्णय लिया था कि किसे यह इलाज दिया जाए और किसे नहीं, और इलाज के प्रभावों की जांच के नतीजे भी पार्टिसिपेंट से छिपाए नहीं गए थे। ऐसे में जब इलाज से उम्मीद बढ़ जाती है तो इलाज का असल असर नहीं देखा जा पाता। इसलिए आवश्यक यह होता है कि शोध में डॉक्टर और मरीजों दोनों को ही यह ना पता हो कि इलाज कौन सा उन्हें दिया गया और उसके नतीजे क्या निकल रहे हैं। निष्पक्ष शोध की कमी की वजह से यह शोध भरोसे के लायक नहीं है और इलेक्ट्रो Acupuncture को OCD में असरदार नहीं कहा जा सकता।
दूसरा उपचार आता है माइंडफुलनेस Meditation. माइंडफुलनेस ध्यान पद्धति पर पिछले तीन दशकों में काफी शोध हुआ है और उसके मानसिक बीमारियों पर असर को भी देखा गया है। यह मन को वर्तमान में केंद्रित करा के और अत्यधिक सोचने की आदत को कम करवा के, रूमिनेशन को कम करा के, एंजाइटी को कम करने में मदद करता है। एक कम गुणवत्ता वाले शोध में सत्रह OCD के मरीजों को दो समूहों में बांटा गया, एक माइंडफुलनेस ट्रेनिंग वाला समूह और दूसरा बिना माइंडफुलनेस वाला समूह। माइंडफुलनेस की ट्रेनिंग के लिए आठ ग्रुप मीटिंग हुई, जिनमें कई तरह की तकनीकें सिखाई गईं, जैसे meditative breathing, body awareness, mindful living और एक क्षमता सिखाई गई कि किस तरह से मनोवैज्ञानिक तौर पे वर्तमान में रहना आना चाहिए, वर्तमान में रहना सीखा जा सकता है और लेट गो, रफा दफा करने की तकनीक सिखाई गई। हालाँकि वैसे तो शोधकर्ताओं ने माइंडफुलनेस के बहुत बड़े प्रभाव को दिखाया, पर इसकी विधियों में भारी कमी के चलते इसके नतीजों पर भरोसा नहीं किया जा सकता। इसलिए माइंडफुलनेस के अकेले उपयोग के प्रभावों को दिखाने के लिए OCD के मरीजों पर अभी और अधिक शोध होना आवश्यक है, ताकि कोई सटीक निष्कर्ष निकाला जा सके। ध्यान दें कि यह शोध माइंडफुलनेस के प्रभावों को जांचने के लिए था जब उसे अकेले इलाज के तौर पर उपयोग में लाया जाता है। यदि दवाओं के साथ या सीबीटी थेरेपी के साथ इसे उपयोग किया जाए तो इसके लाभ हो सकते हैं, पर इस बारे में फिलहाल कोई व्याख्या नहीं दी जा रही है यहाँ। तीसरी उपचार पद्धति है yoga. Yoga के कई महत्वपूर्ण प्रभाव पिछले कुछ दशकों में देखे गए हैं और मानसिक बीमारियों में इसके लाभ के बारे में कई शोध भी हुए हैं, पर ज्यादातर ये सभी विधियों की गुणवत्ता के मामले में कमजोर ही रहे हैं। ऐसी ही एक कमजोर शोध OCD के 21 मरीजों पर की गई थी, जिसमें कुंडलिनी yoga, माइंडफुलनेस Meditation और रिलैक्सेशन रिस्पॉन्स जैसी पद्धतियों के प्रभावों की आपस में तुलना की गई। तीनों तकनीकें सात पार्टिसिपेंट्स के तीन समूहों को सिखाई गई। मतलब हर एक ग्रुप में सात पार्टिसिपेंट थे और हर एक ग्रुप को एक एक टेक्निक सिखा दी गई। एक को कुंडलिनी yoga, एक को माइंडफुलनेस Meditation और एक ग्रुप को जिसमें सात लोग थे उन्हें रिलैक्सेशन रिस्पॉन्स सिखाया गया। तीन महीने तक अभ्यास करने के बाद सबसे अधिक प्रभाव कुंडलिनी yoga का देखा गया और पंद्रह महीने बाद पुनः जांचने पर पाया गया कि कुंडलिनी yoga करने वाले मरीजों में OCD के लक्षण नाम मात्र के ही रह गए थे। माइंडफुलनेस वाली शोध की ही तरह इस शोध में भी गुणवत्ता की बहुत कमी थी और इसके नतीजों पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। अब हम तीसरी और आखिरी श्रेणी के संबंध में बात करेंगे, self-help interventions. इसमें वे तकनीकें शामिल होती हैं जो व्यक्ति बिना किसी की मदद के कर पाता है, स्वयं सीख सकता है और खुद से ही संचालित कर पाता है।
सबसे पहले इसमें आती हैं self-help वाली तकनीकें, रिलैक्सेशन और मूवमेंट बेस्ड टेक्निक्स। स्वयंसेवी तकनीकें डिप्रेशन जैसी मानसिक बीमारियों के लिए बहुत कम खर्चीली साबित हुई हैं और इनका इस्तेमाल काफ़ी होता रहा है। इनमें से रिलैक्सेशन की तकनीकों पर सबसे अधिक शोध हुआ है, जैसे प्रोग्रेसिव मसल रिलैक्सेशन PMR पर। दो शोध किए गए थे जिनमें PMR की movement decoupling MD से और acceptance and commitment therapy ACT से तुलना की गई। movement decoupling में किसी कंपल्सिव व्यवहार को दोबारा से एक नए सिरे से ट्रेन किया जाता है जिससे उसमें कमी आ जाती है। PMR वर्सेस बनाम MD movement decoupling वाले शोध में ट्रिकोटिलोमेनिया के 42 मरीजों पर शोध हुआ, जिन्हें चार हफ्तों तक ये पद्धतियाँ सिखाई गईं दो अलग समूहों में। चार सप्ताह बाद यह देखा गया कि एमडी वाले मरीजों में OCD और टीटीएम की ट्रिकोटिलोमेनिया की दो अलग प्रश्नावलियों में बेहतर असर देखा गया पीएमआर के मुकाबले। मूवमेंट डीकपलिंग वाले मरीजों में उन्यासी प्रतिशत पार्टिसिपेंट्स ने इसे बाकी की अन्य स्वयंसेवी self-help पद्धतियों से ज्यादा असरदार पाया और साथ ही इकहत्तर प्रतिशत मरीजों ने इसे भविष्य में भी उपयोग करने में दिलचस्पी दिखाई, जबकि यह संख्या पीएमआर वाले मरीजों में इकतालीस प्रतिशत ही रही दोनों मामलों में। मतलब कौन सी ज्यादा असरदार पाई गई और वो बाद में फ्यूचर में इसे करना चाहेंगे या नहीं, दोनों का प्रतिशत इकतालीस ही रहा। एक अन्य शोध जिसमें एसीटी को पीएमआर से तुलनात्मक ढंग से समझा गया, उसमें एसीटी मतलब एक्सेप्टेंस एंड कमिटमेंट थेरेपी को पीएमआर से बेहतर पाया गया। यह शोध उन्यासी ocd मरीजों पर हुआ था जिन्हें DSM-4 का डायग्नोसिस मिला हुआ था। उन्हें आठ सेशन तक इलाज दिया गया। एसीटी एक्सेप्टेंस कमिटमेंट थेरेपी का प्रभाव बहुत बड़ा देखा गया। इन दोनों शोधों की गुणवत्ता अच्छी थी और इनके नतीजों पर भरोसा किया जा सकता है। हालांकि दोनों में देखा गया कि पीएमआर का असर सकारात्मक तो होता है, पर बाकी दोनों पद्धतियों के मुकाबले थोड़ा कम असर दिखा पीएमआर का। यहाँ यह बात कहनी आवश्यक होगी कि इंडिया में, हिंदुस्तान में और कई अन्य देशों में पीएमआर को, प्रोग्रेसिव मसल रिलैक्सेशन को एंजाइटी डिसऑर्डर्स के इलाज के लिए सबसे शुरुआती तरीके, टेक्निक के तौर पर आम रूप से उपयोग में लाया जाता है और इसके लाभ एंजाइटी में बेहद प्रभावशाली भी हैं। एक बहुत ही विवादास्पद कंट्रोवर्शियल तकनीक है जिसे meridian-tapping एमटी कहते हैं या फिर टैपिंग एक्यूप्रेशर के नाम से भी हम जानते हैं।
इसके फायदे को OCD में समझने के लिए मॉरिट्ज और उनके सहयोगियों ने 2011 में एक शोध किया जिसमें चार सप्ताह तक एमटी मतलब meridian-tapping और पीएमआर दी गई OCD के 70 मरीजों को दो अलग समूहों में बांटकर। नतीजों में देखा गया कि यह दोनों तकनीकें ही कुछ फायदा नहीं कर पाई उन मरीजों का, और meridian-tapping ग्रुप वाले मरीजों में कोई खास बेहतर प्रभाव नहीं मिला पीएमआर वाले मरीजों की तुलना में। इस शोध के आधार पर यह कहा जा सकता है कि एमटी meridian-tapping का कोई खासा उपयोग नहीं है OCD के लक्षणों को कम करने में, और इसका उपयोग ना ही करें तो बेहतर है। हालाँकि शोधकर्ताओं ने बहुत साहस दिखाया जो इस विवादास्पद तकनीक पर शोध किया, और उनका शोध गुणवत्ता की दृष्टि से भी अच्छा था, पर कोई सकारात्मक नतीजे ना निकल पाए इस शोध से, और एमटी meridian-tapping के संबंध में आज भी प्रश्न उठाए जाने जरूरी हैं। यहाँ आप आगे इन दोनों श्रेणियों की तकनीकों पर किए गए शोध के बारे में देख सकते हैं। आखिरी कॉलम में उनकी गुणवत्ता के अंक पर नजर अवश्य डालें। आप देखेंगे कि जो self-help और लाइफस्टाइल वाली पद्धतियां हैं उन पर शोध बेहतर गुण वाली विधि से हुआ है, जबकि माइंड बॉडी मेडिसिन पर किए गए शोधों की गुणवत्ता बेहद कम है। इसलिए इन सभी शोधों पर भरोसा करने से पहले सोचना विचारना आवश्यक है। ये सभी तकनीकों, इंटरवेंशंस और इलाजों के बारे में जो हमने डिटेल से अब विस्तार से जो चर्चा की वह अब यहाँ समाप्त होती है। हमने करीब चौदह शोध डिस्कस किए। अब हम आगे इन सभी शोधों के जानने के बाद जो निष्कर्ष निकलता है, जो समरी है, अब हम उस पर बात करेंगे। आइए अब अंत में हम सब शोधों के निचोड़ पर बात करते हैं। लेखकों के अनुसार उनका review 2012 तक का अकेला ऐसा प्रयास था जिसमें OCD के इलाज में उपयोग किए जाने वाले सभी गैर पारंपरिक नॉन कन्वेंशनल इलाजों का एक निचोड़ दिया गया है। यहाँ तक कि इन्होंने इसमें गुणवत्ता के पैमाने भी शामिल किए हैं जिससे उनके निष्कर्षों पर भरोसा किया जा सकता है। जब शोध होता है तो बहुत से कारणों से कुछ कमियां रह जाती हैं उनमें, जिस वजह से उनके परिणामों की व्याख्या नहीं की जा पाती और उन कमियों के कारण उनके नतीजों पर भरोसा करने में भी कठिनाई होती है। इसलिए क्या नतीजे निकले किसी शोध से यह महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि यह जरूरी है देखना कि क्या वे नतीजे एक बेहतर शोध की विधि से निकले हैं या फिर शोध की कमजोरियों का असर बहुत बड़ा है जिससे उस पर विश्वास करना कठिन होगा। इसी लक्ष्य से review प्रकाशित होते हैं जो शोधों का निचोड़ देते हैं और उनकी गुणवत्ता का प्रमाण देते हैं। और खासकर कि इस review के विषय के मामले में तो यह और भी महत्वपूर्ण है क्योंकि बहुत से लोग Alternative Medicine का उपयोग करते हैं इस उम्मीद में कि पूर्ण रूप से उनका इलाज हो पाएगा, जबकि ऐसे विकल्प केवल दावों पर ही यकीन कर लिए जाते हैं। साथ ही एलोपैथी के प्रभुत्व के कारण बहुत से अन्य इलाजों पर कभी शोध नहीं हो पाता, जिससे उनके फायदे की समीक्षा कर पाना भी बहुत कठिन होता है।
इसलिए यह बेहद आवश्यक हो जाता है कि पारंपरिक इलाजों की भी जांच हो, ट्रेडिशनल ट्रीटमेंट्स की भी जांच हो और उनके फायदों का वैज्ञानिक प्रमाण मिल सके, ताकि मरीज, उनके परिवार वाले और डॉक्टर भी इन इलाजों के प्रति प्रोत्साहित कर सकें। इसीलिए इन पारंपरिक ट्रेडिशनल इलाजों की सटीकता को जानना जरूरी है ताकि सही निर्णय लिए जा सकें और बेवजह किसी कम लाभ वाले इलाज पर बहुत समय और पैसा ना गंवाया जाए। ये सभी ऑल्टरनेटिव इलाज बहुत विवादास्पद भी होते हैं, इसलिए जब तक इनके प्रभावों के ठोस सबूत ना हो, इन्हें लेने से बचना चाहिए। इस वीडियो में हमने देखा कि यह शोध चौदह शोध OCD और ट्रिकोटिलोमेनिया के इलाज के संबंध में कुछ सकारात्मक, कुछ नकारात्मक और कुछ अनिर्णायक तथ्य देते हैं, इनडिसिसिव, इनकॉन्क्लूसिव फैक्ट्स देते हैं। माइंडफुलनेस Meditation, इलेक्ट्रो Acupuncture और कुंडलिनी Yoga के मामले में तथ्य बहुत कमजोर हैं, क्योंकि उनकी शोधों की विधि बेहद कम गुणवत्ता वाली थी। पोषक तत्व, न्यूट्रिएंट, ग्लाइसिन और हर्बल दवाएं, मिल्क थिसल एवं बोराज की शोधें अच्छे से डिजाइन हुई थीं और उसके परिणाम सकारात्मक हैं। नैक, एन एसिटाइल सिस्टीन का असर ट्रिकोटिलोमेनिया में प्रभावी था और साथ ही self-help तकनीक movement decoupling का असर भी ट्रिकोटिलोमेनिया पर अच्छा था। मायोइनोसिटॉल का प्रभाव मिश्रित था। बेहद अच्छे डिजाइन वाले शोधों के अनुसार Saint John's wort, S J W, E P A, eicosapentaenoic acid और meridian-tapping का प्रभाव बेअसर था, क्योंकि अधिकतर जो शोध हुए वे छोटे सैंपल पर किए गए थे और उन्हें अभी तक रेप्लिकेट नहीं किया गया है, इसलिए केवल दो ही ऐसे शोध हैं जिन पर यहाँ कॉन्फिडेंस काफी अधिक रखा जा सकता है। एक थी ग्रांट की शोध जो ट्रिकोटिलोमेनिया में नैक के असर को दिखाती है और दूसरी सयाह की शोध जिसमें बोराज के असर को OCD में दिखाया गया था। दोनों 2009 में प्रकाशित हुई थी। इन्हीं वजहों से इन पारंपरिक ट्रेडिशनल इलाजों को बहुत बल नहीं दिया जा सकता फिलहाल और इन्हें अपनाने में बहुत प्रोत्साहन नहीं देना चाहिए। सो अभी के लिए यही आवश्यक है कि जो आमतौर पर इलाज सुझाए जाते हैं, मतलब एसएसआरआई वाली दवाएं और सीबीटी जैसी मनोवैज्ञानिक पद्धतियां, उन्हें ही लिया जाना चाहिए। हालांकि आप यह तर्क करेंगे कि जो असर है वे सकारात्मक तो हैं ही, तो फिर शोध के होने तक इंतजार क्यों करें, क्या पता वे शोध अच्छे परिणाम ही लाएं। पर जरा ध्यान दें कि यह आवश्यक नहीं कि ऐसा ही हो। अक्सर छोटे सैंपल के शोध सकारात्मक परिणाम ले ही आते हैं, पर यदि बड़े सैंपल पर शोध किया जाए और कई सारे शोध हों और लंबे समय तक किए गए हों तो उनके परिणामों पर यकीन करना ज़्यादा आसान होता है और भरोसे के साथ वे इलाज लिए जा सकते हैं।
आपने इस वीडियो में देखा होगा कि केवल सैंपल का साइज ही सब कुछ नहीं होता, इलाज के प्रभावों को जांचने के लिए बहुत से पैमाने देखने होते हैं, तब जाके यकीन किया जाता है कि इलाज असरदार है भी या नहीं। इसलिए अभी के हिसाब से नैक और बोराज ही बेहतर हैं कि उन्हें OCD या ट्रिकोटिलोमेनिया के इलाज में लिया जाए। अच्छी चीज़ यह रही कि लेखकों ने कोई केस रिपोर्ट को शामिल नहीं किया है इस review में, क्योंकि वे बहुत मुश्किल से भरोसे लायक सबूत दे पाती हैं। इस वीडियो में यही प्रयास किया गया है कि आपको वैज्ञानिक तथ्य समझाए जाएं जिसके अनुसार आप बेहतर विकल्प चुन सकें और सही इलाज के लिए समय और पैसा खर्च करें। इस समय नैक के प्रभाव को OCD और OCD जैसे अन्य बीमारियों में, OCD spectrum बीमारियों में देखने के लिए विश्व भर में बहुत से शोध हो रहे हैं। नैक में वैज्ञानिकों की दिलचस्पी बढ़ती जा रही है और हो सकता है कि आगे आने वाले वर्षों में नैक एलोपैथी की दवाओं का एक बेहद लाभकारी विकल्प साबित हो। यह वीडियो अब मैं यहीं समाप्त करूंगा। उम्मीद है आपको यह विस्तृत जानकारी लाभ देगी। तीन भागों में यह वीडियो सीरीज आप ज़रूर देखें, बार-बार देखें और जिन्हें OCD है या जिन्हें इसकी ज़रूरत है उनके साथ शेयर भी ज़रूर करें। वीडियो को लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि मैं ऐसे और वीडियो आपके लिए बनाता रहूं। धन्यवाद।